हेलो दोस्तों, नमस्कार। इस वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं क्रिएट ए जीमेल एड्रेस। तो जब आप अपना ईमेल का अकाउंट बनाते हैं तो यहाँ पे जो एक बॉक्स ओपन होता है और यहाँ पे बोलता है क्रिएट ए जीमेल एड्रेस। तो इस बॉक्स में जो है आपको क्या भरना है और कैसे जो है आप इस बॉक्स में भरने के बाद आप आगे बढ़ सकते हैं, इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों यहाँ पे जो है आपसे बोल रहा है कि आप अपना जीमेल का एक एड्रेस जो है बनाइए, ठीक। तो आपका जीमेल अलग होना चाहिए, हमारा जीमेल अलग होना चाहिए और किसी दूसरे का जीमेल जो है आप यहाँ पे जीमेल एड्रेस जो है यूज़ नहीं कर सकते हैं। चलिए जो है मैं उदाहरण के रूप में एक चीज़ लिख कर यहाँ पे बताता हूँ। जैसे कि मैंने जो यहाँ पे Pawan I A D A V Yadav लिख दिया है, ठीक, और यहाँ पे at the rate gmail dot com. अब यहाँ पे जो है हम नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Pawan Y A D A V at the rate gmail dot com ये वाला ईमेल एड्रेस जो है अवेलेबल नहीं है, यानी कि पवन यादव से जो है पहले ही किसी ने अपना जीमेल अकाउंट बना चुका है, तो ये वाला ईमेल एड्रेस जो है हम नहीं रख सकते। दूसरे का है तो हम कैसे रख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है कुल मिलाकर आपको जो है अपना अलग जो है ईमेल एड्रेस बनाना रहता है, जीमेल का एड्रेस जो है अलग जो है आपको रखना पड़ेगा, ठीक। तो यहाँ पे जो है नीचे की तरफ अवेलेबल भी लिखा रहता है कि ये वाला जीमेल एड्रेस जैसे कि P Y six one five zero eight three ये वाला जो है अवेलेबल है, लेकिन ये देखने में और यहाँ पे लिखने में जो है काफ़ी दिक्कत होगी क्योंकि यहाँ पे जो है बहुत सारे नंबर का उपयोग हुआ है। तो ऐसे सिचुएशन में जो है आप अपना अच्छा सा यहाँ पे जीमेल एड्रेस कैसे बना सकते हैं, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि सिंपल जो है आप तो पहले अपना नाम लिख दीजिए पवन, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख दिया है। फिर उसके बाद जो है हम दो ऐसी संख्या लिखते हैं जैसे कि नाइन नाइन, ठीक है, और वाई ए लिख देते हैं, ठीक। ये देखिए Pawan nine nine Y A, बस केवल इतना लिखने के बाद जो है हम नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो ये देख सकते हैं कि ये भी जो है पहले से अवेलेबल है, तो हम वाई ए डी और ए लिख देते हैं, ठीक। यहाँ पे Pawan nine nine Y A D A, ऐसे जो है आपको ट्राई करना है और नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये देख सकते हैं कि ये वाला ईमेल एड्रेस जो है हमारा अवेलेबल है, इस पे जो है हमारा जीमेल का अकाउंट बन सकता है, ठीक। उसके बाद जो है पासवर्ड पूछेगा तो सिंपल आपको पासवर्ड लिखने के बाद नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। तो कुल मिलाकर इस तरीके से जो है आप अपना जीमेल एड्रेस बना सकते हैं। एक बार दो बार जो है चेंज करके नंबर और थोड़ी नाम के आगे नंबर के आगे जो है कुछ लिख कर आप आगे की प्रोसेस करेंगे तो आ जाएगा। तो यूनिक यानी कि अलग बनाने की कोशिश करिएगा और थोड़ी अच्छा बनाने की कोशिश करेंगे तो बड़े आराम से जो है आप अपना जीमेल का एड्रेस जो है बना पाएंगे। दोस्तों इस वीडियो में केवल इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा।